हेलो बच्चों, आज की वीडियो हमारी होने वाली है फिर से neet 2024 के स्कैम को लेकर के। जैसा कि आप जानते हो, जब से हमारी रिजल्ट आई है आपके फोर्थ जून को, तब से जो है ये गहमा गहमी बनी हुई है कि किस तरीके से जो है एनटीए के द्वारा कई सारे फ्लॉज जो है उनके तरफ से सामने आ रहे हैं, कई सारी ऐसे मिस्टेक्स जो है बेटा वह सामने आ रहे हैं। ये आप भी जानते हो, मैं भी जानती हूँ, हर कोई जानता है। बट यहाँ पे जो है कुछ ऐसी अनप्रिडिक्टेबल चीज़ें भी सामने आ रही हैं जो कि नहीं होनी चाहिए। मतलब कि अब तक जो है मार्केट में कई सारी न्यूज़ आ चुकी है कि कई बच्चे ऐसे हैं जो ट्वेल्थ में अच्छा नहीं किया उन्होंने और एग्जामिनेशन में, neet के एग्जामिनेशन में उनके अच्छे मार्क्स आ रहे हैं वगैरह वगैरह। और साथ में एक और बात, जो कि बच्चे हो या पेरेंट्स हो या फिर कुछ ऐसे टीचर या फिर आप बोल सकते हो सोशल मीडिया के जो इन्फ्लुएंसर हैं सोकल, देखो बेटा मैं ये नहीं कह रही उनका कोई जो है गलत उनका इरादा है, नहीं बिल्कुल नहीं। वो हो सकता है या यूँ कहो बिल्कुल हर कोई चाहता है कि आप बच्चों को जो है जस्टिस मिले, लेकिन कुछ चीज़ें बोलते हैं ना कि करने गए कुछ सही और हो गया कुछ गलत। इस चक्कर में बेटा कई जगह पे ऐसा मैं देख रही हूँ कि कई लोग जो है वह इस मैटर को जो है इतना सामने आकर के यूँ इतनी पब्लिसिटी कर रहे, इतने शो ऑफ कर रहे, जिससे आगे चल के बच्चों को ही या यूँ कहो कि जो हम लोग चाह रहे हैं कि एनटीए जो है वो क्लैरिफिकेशन दे, या फिर यूँ कहो कि जितने सारे हमारे सामने एम्बिग्विटी है उन सबको वह क्लियर करे। जो हमारा हर चीज़ को लेकर के हम लोग जो है P I L, P I L की हम लोग जो बात कर रहे हैं, ये सारे किए कराए पे पानी फिर सकता है, या यूँ कहो कि हमारी ये जो लड़ाई है वो कहीं ना कहीं उस पर बुरा इम्पैक्ट पड़ सकता है। उसके रिगार्डिंग मैं बात करने वाली हूँ। वीडियो को बेटा अंत तक देखिएगा और मैं यह भी बताऊँगी कि आपको क्या कुछ करना है, क्या कुछ नहीं करना है, because कि बहुत लोग ऐसे हैं जो लैक ऑफ नॉलेज की वजह से जो है वह गलत कदम भी उठा रहे हैं, या यूँ कहो कि वो ऐसे स्टेप्स भी उठा रहे हैं जो उनको नहीं करना चाहिए। तो चलो बच्चों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। और आज की वीडियो में सबसे पहले मैं आपका ध्यान खींचना चाहूँगी पाँच मई के नोटिस को लेकर के, जिस दिन आपका एग्जाम हुआ था neet का। उस दिन शाम में जैसे ही हमारे यहाँ जो है कई बार जो खबरें जो उठकर आई थी कि भाई कई जगह पे जो है पेपर लीक का मामला या यूँ कहो कि गड़बड़ी की बात आई थी, उस वक्त हमारी प्यारी एनटीए जो है कहती हैं कि उस वक्त कि ये उनके ध्यान में आया है या यूँ कहो उनको ये पता लगा है कि मात्र एक ही एग्जामिनेशन सेंटर है जिसका नाम है girls secondary girls higher secondary model school मंदिर माउंटन सवाई माधोपुर, ठीक है। यहाँ पे कहा गया कि इनकरेक्ट जो है डिस्ट्रीब्यूशन कर दिया गया पेपर का, जिस वजह से वहाँ पे जो है क्या होती है, कुछ बच्चे जो है एग्जामिनेशन सेंटर को जो है छोड़ देते हैं और विद द क्वेश्चन पेपर वहाँ से निकल जाते हैं। जिस तरीके से फिर कहा गया कि बाद में किसी तरीके से इसको जो है शांत वगैरह करके हर कुछ जो है सही किया गया। और बाद में यहाँ पे जो भी इन जो भी अफेक्टेड, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा वन Affected candidates from the ये गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल आपके जो यहाँ पे थे सवाईपुर की बात हो रही है कि इनको जो अश्योर किया गया कि यहाँ पे किसी तरह की फिर से घटना ना हो और जो एग्जामिनेशन जो है वो आपकी बेहद ही ट्रांसपेरेंसी तरीके से और इंटीग्रिटी और फेयरनेस को मेंटेन करते हुए जो है वो करवाई गई है। ठीक है, ये है आपके उस दिन का जिस दिन आपका ऑन एग्जाम डे हम बोल सकते हैं, ऑन एग्जाम डे का आपके एनटीए की प्रेस रिलीज़ है। ठीक है, मैं बार बार बोल रही हूँ कि एनटीए जो है वो एम्बिग्यूटी क्रिएट कर रहा है। मैं हर एक वीडियो में ये चीज़ बोल रही हूँ, क्यों बोल रही हूँ, आप लोग को किस चीज़ पे सवाल उठाए जाने चाहिए या फिर किस तरीके से जो है क्या कुछ नहीं करना है, उन सारी चीज़ों पर हम लोग बात करेंगे। मैं एक एक फैक्ट के साथ बात करती हूँ, ऐसा नहीं है कि थोड़े बहुत बोलते हैं इन्फ्लुएंस के चक्कर में, थोड़ी बहुत पॉपुलैरिटी पाने के चक्कर में, शो ऑफ करने के चक्कर में जो है जगह जगह मैं ढिंढोरा पीटते चलूँ, ये काम अपन टीचर लोग का नहीं है बच्चा। टीचर लोग का काम होता है बच्चों को सपोर्ट करना, गाइड करना, ना कि खुद एक जो है हीरो बन जाना। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। ये जो है आपकी फोर्थ जून को बेटा जब रिजल्ट आती है, ध्यान दीजिएगा जो रिजल्ट आई जिसमें टॉपर की लिस्ट आप आप लोगों ने देखा होगा, जिसमें टॉपर्स लिस्ट जो थी वह उसी में ये चीज़ मेंशन की गई कि एग्जामिनेशन वॉज मॉनिटर्ड, एग्जामिनेशन जो है उसको मॉनिटर किया गया क्योंकि वहाँ पे सेंट्रल कंट्रोल रूम होती है जहाँ पे क्या किया जाता है, was open to monitored and facilitate smooth conduct examination. जो है हमारे देश भर में एग्जामिनेशन जो है वो अच्छे तरीके से हो, इन सभी बातों को ध्यान रखते हुए जो है क्या किया जाता है, सीसीटीवी जो है उनको जो है मॉनिटर किया जाता है, मतलब लाइव सीसीटीवी सर्वेलेंस जो है वह प्लान किया जाता है all the examination centre to curbs malpractices in the examination, मतलब इन सबको रोकने के लिए सीसीटीवी की लाइव सर्वेलेंस की जाती है। और यहाँ पे ये भी कहा जाता है, ध्यान दीजिएगा कि आपके 7523 ऑब्जर्वर और डिप्टी ऑब्जर्वर, साथ में आपके यहाँ पे ध्यान दीजिए ये आपके इन्विजिलेटर की संख्या है। इन्विजिलेटर वह होते हैं जो आपके साथ सेंटर पे मौजूद होते हैं, या यूं कहो कि जो आपके क्वेश्चन डिस्ट्रीब्यूशन से लेकर के आपको जो साढ़े तीन घंटे की जो एग्जामिनेशन की जो प्रोसेस होती है उतने देर में ये लोग आपके साथ होते हैं। तो सबसे पहला सबसे पहला जो मेरा क्वेश्चन ये है बेटा, जिस मैं चाहती हूँ कि आप बच्चे भी जो है, जो कई बच्चे क्या कर रहे हैं ट्विटर पे जो है एनटीए को टैग करते हुए वो सवाल पूछ रहे हैं, तो मैं चाहती हूँ कि आप बच्चे यह सवाल भी पूछें, क्योंकि अभी के टाइम में आपकी एनटीए जो है वो सोशल मीडिया पे कुछ ज़्यादा एक्टिव हो गई हैं और उन्होंने जो है आपके ट्विटर वगैरह पे जो बच्चे कई बार जो है सवाल वगैरह पूछ रहे हैं तो उनका रिस्पॉन्स दे रहे हैं, कैसे दे रहे हैं वो भी मैं बताऊंगी आगे की वीडियो में, बस आप ध्यान से देखिए। तो मैं चाहती हूँ कि आप ना ये भी क्वेश्चन पूछो उनसे कि आप जो बात कर रहे हो शुरू से ही आप बात कर रहे हो कि टाइम लॉस्ट हुआ है बच्चों का, एनटीए के द्वारा ही कहना है कि बच्चों का टाइम लॉस्ट हुआ है और मार्क्स को कॉम्पनसेट करने के लिए हमने बच्चों को ग्रेस मार्किंग दे दी है, ठीक है। शुरुआत में हमारी प्यारी एनटीए कहती है कि मात्र एक ही सेंटर पे रिपोर्ट किया गया है, एक ही सेंटर पे ऐसी रिपोर्टिंग आई है, ठीक है। अब ध्यान से सुनना। और यही एनटीए जो है हमारी कहती है कि लाइव सीसीटीवी की हम लोग जो है क्या करते हैं, सर्विलेंस करते हैं, हम लोग देखते हैं, हमारे कंट्रोल रूम वगैरह सब कुछ यहाँ पे। साथ में ये यह भी कहते हैं कि हमारे यहाँ भाई साहब क्या है, एआई टूल्स वगैरह सब कुछ है, मतलब हर एक तरह से हम लोग क्या किए हुए एकदम यहाँ पे लेटेस्ट फाइव जी जैमर है और एआई बेस्ड हम लोग वीडियो एनालिटिक्स करते हैं वगैरह वगैरह। मतलब हर तरह से बताया ये जाता है कि डिजिटली कितनी एडवांस आपकी एनटीए जो है वो एक, मतलब बोलते हैं ना एडवांस तरीके से आपके एग्जामिनेशंस को मॉनिटर किया जाता है, ये एनटीए का क्लेम है, ठीक है। अब हमारा ये कहना है बेटा कि अगर, अगर एनटीए खुद इस बात को कबूल रही है कि बच्चों का टाइम लॉस्ट हो रहा है, हमारा कहना ये है बच्चों के टाइम लॉस्ट होने के पीछे का रीज़न क्या है। भाई कोई भी कैंडिडेट एग्जामिनेशन सेंटर पे आपके जो तय समय होती है उसके पहले ही आ जाता है। ऐसा तो नहीं है कि बच्चे वहां पे जाके इंस्टा रील बना रहे हैं, टिकटॉक बना रहे हैं, ऐसा तो नहीं है कि उसमें <clears throat> सॉरी, ऐसा तो नहीं है कि बच्चे उसमें अपना टाइम वेस्ट करें, नहीं, बच्चे तो हमारे जो है हमारे ख्याल से वन थर्टी जो है वो आपका क्या था, आपके एग्जामिनेशन सेंटर में एंटर करने का टाइम था। अब डेढ़ बजे से जो आपके हमारे बच्चे जो है वह साढ़े पाँच बजे तक वहीं रुकने वाले थे। तो कहने का मतलब यह है कि फिर आखिर यहाँ पे ऐसा क्या रीज़न है इस टाइम लॉस्ट का, ये रीज़न क्या है? क्या ये लोग, क्या हमारे जो इन्विजिलेटर थे या हमारे सेंटर सुप्रिटेंडेंट वगैरह जो भी वहाँ पे थे, क्या ये प्रॉपर तरीके से तैयार नहीं थे एग्जामिनेशन लेने के लिए? क्या हमारे इन्विजिलेटर ट्रेंड नहीं थे कि उनको जो है बच्चों को किस तरीके का पेपर जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करना चाहिए, क्या कुछ करना चाहिए, क्या उन्हें ये चीज़ पता नहीं थी? मतलब हमारा सवाल ये है कि ये इन्विजिलेटर जो थे वो हमारे ट्रेंड यानी पढ़े लिखे समझदार थे या फिर सो कॉल्ड मैं कहूँ गंवार थे? एकदम यही वर्ड मैं यूज़ करूंगी कि क्या आखिर में बच्चों का जो है, क्योंकि आप खुद बोल रहे हो, आप हमारी एनटीए जो को मैं बोल रही हूँ, ये खुद बोल रहे हैं कि पहले बोलते हैं एक सेंटर पे, फिर आती है बात चार सेंटर पे, उसके बाद फिर से आती है कि नहीं नहीं एक जगह और ऐसा हुआ है, यानी अब तक पांच सेंटर की बात आ चुकी है, पाँच से छः सेंटर हो चुके हैं। अब हमारा ये कहना है कि ये आखिर नंबर कब तक बढ़ता रहेगा? और आप तो, या तो आप ये क्लियर कर दो कि कितने जगह पे जो है टाइम लॉस हुआ है बच्चों का, या दूसरी बात आप ये कह दो, ये वाली जो बात आप क्लेम कर रहे हो कि हम लोग जो है लाइव सीसीटीवी हम लोग कवरेज कर रहे थे, लाइव सीसीटीवी की मॉनिटरिंग हम लोग कर रहे थे, ये बात को आप गलत मान लो कि हाँ जी आपने जो यहाँ पे लिखा है ये बात गलत लिखा है। दो चीज़, या यहाँ पे जो सवाल उठता है वो ये कि टाइम लॉस होने के पीछे का रीज़न क्या है? इन्विजिलेटर सही तरीके से ट्रेंड नहीं थे या उनके बीच में ही कुछ गड़बड़ी हुई जिस वजह से बच्चों का टाइम लॉस्ट हुआ? क्योंकि कई जगह पे यह भी सुनने को आ रहा है कि बच्चों का एग्जामिनेशन जो है वह साढ़े पाँच बजे के बाद हो रहा है, कई जगह बच्चे बोल रहे हैं कि रात साढ़े नौ बजे तक एग्जाम हो रहे हैं। तो आखिर ये ऐसा क्यों हो रहा है?
आखिर ये चीज़ ऐसा हो क्यों रहा है? क्यों आखिर आपके एक ही सेंटर पे जो है आप बोलते हो कि एक जगह दो, एक दो रूम में ऐसा कुछ गलत चीज़ हुआ था, वहाँ पे थोड़ी बहुत गड़बड़ी चली थी तो इस वजह से बच्चे का टाइम वेस्ट हो गया। तो क्यों हुआ आखिर, ये हुआ क्यों? क्या आपको ये वहाँ पे सीसीटीवी में आपको ये चीज़ नहीं दिखा क्या? तो फिर नहीं दिखा तो मॉनिटरिंग का है कि ये मेरा कंसर्न है। ओके, चलिए आगे हम लोग बात करते हैं कि इसके बाद फिर से मैं बात करूंगी कि पहले पहले ही दिन जो है आपके, जिस दिन आपका रिजल्ट आया था उस दिन आपकी आपकी जो है हमारी प्यारी एनटीए जो है वो क्या कहती है कि इस तरह के हमारे यहाँ जो है सब कुछ लगे हुए हैं, ठीक है, और हमारे यहाँ एग्ज़ाम जो है बहुत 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 फेयर तरीके से हुई है, ठीक है, और हमारे यहाँ जो है ना फुल टाइम ऑब्जर्वेशन हो रही थी, हर एक तरह से एआई टूल्स वगैरह का हम लोग ये कर रहे थे, बच्चों की अच्छी तरीके से जाँच परख कर रहे थे। तो एक बात बताइए ना, अच्छे तरीके से जांच परख कर रहे हैं तो फिर आखिर ये बच्चे जो है उनका टाइम लॉस्ट कैसे हो गया? और साथ में जो है कई जगह पे डमी बच्चों का जो है कि डमी कैंडिडेट जो है आ जाते हैं, उनका क्या? आप किस तरीके से आप जांच कर रहे हैं जो डमी कैंडिडेट्स आ जा रहे हैं? इसके साथ ही आगे बढ़िए और यहाँ पे हम बात करते हैं, ये छः जून की ही बात की बात है बेटा, जब ये आपके छः जून की ही ये छः जून की ही बात है जब पूछा यह गया कि ये बताइए कि इतने बच्चों के जो है कॉम्पन, इतने बच्चे जो है 67 टॉपर्स जो है वो कैसे आ गए। ये टॉपर्स की लिस्ट जारी करने के बाद का ये आपका ये प्रेस रिलीज़ है, ठीक है। तो उस समय हमारी एनटीए कहती है कि देखो हम लोगों ने ना कुछ रिट पिटीशन हमको जो है मिली है कैंडिडेट के द्वारा, और इन्होंने जो है ऑनेबल हाई कोर्ट में कहाँ के पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, छत्तीसगढ़, यहाँ पे इन्होंने कंसर्न उठाया है कि उनका जो है लॉस ऑफ टाइम हुआ है और उसी को कॉम्पनसेट करने के लिए कुछ उसी दिन जिस दिन आपकी एग्जाम हुई थी उस दिन कुछ एग्जामिनेशन सेंटर पे जो है बच्चों का लॉस ऑफ टाइम हुआ था, जिस वजह से हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने है बच्चे को जो है इस रिट पिटिशन को ध्यान में रखते हुए, हर एक चीज़ को केयरफुल कंसिडरेशन लेते हुए और बच्चों की इस ग्रेवियंस को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने बच्चे को क्या किया है, बच्चे को जो है मार्क्स वगैरह जो है हमने क्या किया है, दिया है। ध्यान दीजिए, ये वही चीज़ की बात की जा रही है और किस किस बेसिस पे इन्होंने वह फैसला लिया ये भी इन्होंने ये बताया था। मतलब कि शुरू में ये कहते हैं एक सेंटर, ठीक है, पाँच मई को, छः मई को जब रिजल्ट आ जाती है तब जाके जब इनसे सवाल पूछा जाता है तब बताते हैं ये कि चार सेंटर पे गड़बड़ी हुई थी। अब उसके बाद ध्यान दीजिए, ये बात है ये बात है एक दिन पहले की, जब सोनू चौधरी जो है यहाँ पे कोई मतलब इस अकाउंट से जो है क्या किया जाता है, मैसेज भेजा जाता है एनटीए के रिगार्डिंग, ठीक है। यहाँ पे बच्चे बोलते हैं कि मेरा नाम अमरदीप चौधरी है, मैं NEET का स्टूडेंट हूँ और NEET एग्जामिनेशन सेंटर जो थी इनकी Sanskar co ed school Bulandshahr road industrial area Ghaziabad, paper timing दो बजे से पाँच बीस तक का था और इन लोगों को पेपर जो है वो पेपर ही पाँच चालीस पे दिया गया।
सवाल ये है कि दो से पाँच बीस तक की टाइमिंग थी, तो ये तीन घंटे, साढ़े तीन घंटे जो है, क्या वहाँ पे मस्ती चल रही थी क्या? कि वहाँ पे कोई मूवी वगैरह की प्लानिंग चल रही थी, जो बच्चे मूवी देखने में या सारे लोग वहाँ पे सेंटर पे मूवी देखने में व्यस्त थे, जो तीन घंटा इनका लॉस हो गया। आखिर में बच्चों को पाँच चालीस पे पेपर क्यों दिया गया? भाई चलिए, गलती अगर होती है, पेपर अगर मान लीजिए गलत तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया गया, तो कुछ ही बच्चों का हुआ होगा ना, आखिर ऐसा कैसे हो गया भाई? ऐसी गड़बड़ी कहाँ से आती है? ये बताते हैं कि रूम नंबर 16 17 में बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ है हमारे साथ, प्लीज़ हेल्प करो। मतलब कि ये बच्चा रूम नंबर भी बता रहा है कि रूम नंबर 16 और रूम नंबर 17 में फ्रॉड हो रहा है, यानी कि इस रूम के कारण, यानी यूँ कहो कि ऐसे ऐसे अफेक्टेड कई ऐसे इलाके, कई ऐसे जगह है, कई ऐसे सेंटर हैं जहाँ पे दो तीन रूम, दो तीन चार हो सकता है और भी कई सारे रूम हो जिसमें इस तरह की घटना हुई हो और उस वजह से जो है बाकी के बच्चों का अफेक्शन हुआ है, बाकी बच्चों का टाइम लॉस हुआ है। तो आखिर ये टाइम लॉस हो कैसे रहा है? बच्चे तो कुछ नहीं कर रहे हैं ना, बच्चे अगर कर रहे हैं तो उस पर भी एक्शन लीजिए, लेकिन अगर इन्विजिलेटर आपके ऐसा कुछ करे तो आप उसको भी सोचने वाली बात है कि अगर इन्विजिलेटर की वजह से अगर बच्चे का अगर टाइम लॉस हो रहा है तो आप कब तक आप बच्चों को कॉम्पनसेट करते रहोगे, कब तक कॉम्पनसेशन या यूँ कहो कि ग्रेस मार्क्स की आड़ में नालायक बच्चे जो है उनको आप ऐसे मार्क्स देते फिरते रहोगे। यहाँ पे कोई फ्री मार्किंग डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम तो नहीं चल रही है कि आओ फ्री में मार्क्स लेके जाओ, ऐसा कुछ तो नहीं चल रहा है ना। तो फिर आप ऐसा क्यों कर रहे हो? आपको इसके बारे में सोचना चाहिए जिसके बारे में कोई अभी तक उठ के खुल के बात भी नहीं कर रहा। हर कोई ग्रेस मार्किंग के ऊपर लगे हुए, हर कोई टाइम लॉस पे लगा हुआ है, हर कोई पेपर लीकिंग के बारे में बात कर रहा है, लेकिन इस पे कोई क्यों नहीं बात कर रहा? अब यहीं पे ध्यान दीजिएगा, इस बच्चे के जो ये मैसेज है इसके रिगार्डिंग हमारी एनटीए जो है वो क्या करती है, वो वो रिप्लाई करती है। ध्यान दीजिएगा, ये रिप्लाई जो है वो ट्विटर पे है, ठीक है ना, तो याद रखिएगा। कहा यह गया कि the NEET 2024 at Sanskar the co educational school B B fourteen Bulandshahr road industrial area Ghaziabad was conducted on fifth May 2024। All the procedure were started in a time as per activity timeline, okay, except in few rooms. अच्छा, तो फ्यू रूम्स में क्यों नहीं हुआ? आप जब कह रहे हो कि पूरे जगह उस सेंटर पे बाकी के सब रूम में एकदम अच्छे तरीके से एज पर टाइम एक्टिविटी जो है या एज पर एक्टिविटी टाइमलाइन के मतलब अकॉर्डिंग सब चीज़ सही था, बस कुछ रूम को छोड़ कर, तो वो कुछ रूम में क्या हो रही थी आपको ये क्यों नहीं पता चला? जब आप बार बार आप बोल रहे हो कि आप सीसीटीवी फुटेज की एनालिसिस कर रहे हो, तो फिर आपको क्यों नहीं पता चला? Few candidates were given question booklets of a different medium. अरे भाई कैसे मिल गए? आपके इन्विजिलेटर ने नहीं पढ़ा क्या कि ये जो है इंग्लिश मीडियम वाला पेपर है, हिंदी मीडियम वाला पेपर है, ये नहीं पढ़ा क्या? और ऐसा तो नहीं है कि बच्चे ने मिलते ही जो है वो मिलने के तीन घंटे साढ़े तीन घंटे बाद शोर मचाया होगा कि अरे सर आपने मुझे गलत पेपर दे दिया।
ये तो ऐसी बात है ना कि हजम होने वाली बात नहीं है, आप जैसे बात कर रहे हो। इमीडिएटली क्या कहा जाता है कि मैटर को रिजॉल्व किया गया और एरर वाज करेक्टेड, ठीक है, giving the correct medium question, उनको फिर से उनके मीडियम के अकॉर्डिंग जो है क्वेश्चन दे दिया गया और this process resulted in late start of examination. लेकिन कितना लेट एग्जामिनेशन स्टार्ट हुआ ध्यान दे दीजिए, इन्होंने हमारी एनटीए ने वो मेंशन नहीं किया है कि आखिर कितना लेट हुआ। क्यों भाई, पोल खुल जाती ना, पोल खुल जाती। आगे बात करते हैं, but all such affected candidate were given absolute three hours twenty minute. मतलब हाँ, यहाँ पे ना बच्चों को ना साढ़े तीन घंटे के लगभग जो समय दिया जाता है ना वो दिया गया। भाई दरिया दिली देखो। फिर कहते हैं कि to complete their examination at aforesaid examination center, there is no such issue of time or loss to any of the candidate. मतलब अब तो भाई तब उनको जब समय दे दिया गया तो यहाँ पे ना, यहाँ पे लॉस ऑफ टाइम होने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता। वाह जी वाह। और क्या गारंटी है, क्या गारंटी है, मैं, मैं ये सवाल पूछ रही हूँ, आप भी ज़रा पूछिएगा कि क्या गारंटी है कि ये जो तीन साढ़े तीन घंटे बाद जो बच्चों को जो पेपर जो दिया गया उस बीच में कहीं पे दूसरे बच्चे जो हैं उनकी धांधली नहीं हो रही होगी, दूसरे बच्चों को जो है वो गलत तरीके से टेस्ट नहीं लिया जा रहा होगा, इस बात की क्या गारंटी है? जब हमारी एनटीए को सीसीटीवी में ये चीज़ नहीं दिखा तो जाहिर सी बात है वो चीज़ भी नहीं दिखा होगा, वो चीज़ भी कि क्योंकि इस साढ़े तीन घंटे की आर में क्या कुछ हुआ ये तो भाई हम साफ दिख रहा है ना कि एनटीए ने कुछ नहीं देखा है, बस सिर्फ ऊपर ऊपर ये लोग बात कर रहे हैं। अब ध्यान दीजिए, कुछ ही दिन पहले आपने देखा होगा कि आयुषी पटेल जिन्होंने दिखाया था कि भाई देखो हमारा जो है ओएमआर जो है क्या हो रहा है कि हमारा टोन ओएमआर आ रहा है, मतलब फटा हुआ टाइप आ रहा है, कि हमने जब एग्जामिनेशन के जो रिजल्ट आए उस दिन हमने जब रिजल्ट डाउनलोड करने की कोशिश करी तो वहाँ पर यह कहा गया कि आपका रिजल्ट जो है जनरेट नहीं हो रहा है। फिर एनटीए को ईमेल जब करा तो उनके तरफ से रिप्लाई आता है कि आपका नहीं जनरेट हो सकता, ये स्कोर कार्ड जनरेट नहीं हो सकता क्योंकि आपका जो ये क्या कहते हैं आपका ओएमआर जो है वो डैमेज हो चुका है। और जब इनके तरफ से कहा गया कि आप भेजिए हमको, वही भेज दीजिए कम से कम, तो फिर आता है कि फटा हुआ, ये बोलते हैं ना टॉर्न, यानी फटा हुआ जो है डैमेज जो ओएमआर जो है वो इनको दिखाए गए। और साथ में ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, जब वही बच्ची जो बोलती हैं कि हमारे मामा जो है वो हाई कोर्ट में हमारे वकील है मामा जी और हम लोगों ने हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल कर रखी है, तो फिर इनका जो है इतने सारे जो वायरल वीडियो, ध्यान दीजिएगा रिगार्डिंग द वायरल वीडियो, ठीक है, मिस आयुषी पटेल की जो वीडियो जो वायरल हुई उसके अकॉर्डिंग हमारी एनटीए जो है रिप्लाई करती हैं कि देखो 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 ऐसा है ना कि आप जो बोल रहे हो ना कि आपकी जो है ओएमआर शीट जो है वो ऐसा वैसा जो है दिक्कत जो आप बोल रहे हो ना, तो एनटीए क्लैरिफाइज कर रही है कि आपका ओएमआर शीट ना फटा हुआ नहीं है, बल्कि आपको ना यहाँ जो है क्या किया गया, अब देखिए कि answer sheet is intact and score accurate as per official record, candidate should download score card only from the website. इतना ये इनकी एक वेबसाइट है, जाइए वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए, आपका कुछ ये डैमेज वगैरह नहीं है।
अब ये कहाँ से आ गया भाई? यानी कि अगर वह बच्ची आवाज़ नहीं उठाती, अगर वह बच्ची जो है वह किसी तरीके का हम लोग जो है यूँ कहो हम सब मिलके जो हम लोग जितने हम लोग उसे बन पाया, हम सभी लोगों ने बच्ची का वीडियो जो है जितना हो सका हम लोगों ने शेयर किया। अगर ये चीज़ नहीं होता, अगर ये वीडियो वायरल नहीं होता, तो शायद इस बच्ची जो है मिस आयुषी पटेल का इसको रिगार्डिंग जो है हमारी एनटीए कोई जवाब ही नहीं देती। या यूँ कहो कि ऐसे कई भी ऐसे बच्चे, ऐसे न जाने कितने ऐसे बच्चे हैं, उन बच्चों की अगर मैं बात करूँ तो उनसे भी मैं कहूँगी कि बेटा जी अब चुप मत रहो, अब क्यों चुप बैठे हो? वैसे भी तुम्हें जो है ये काम फिफ्थ मई के बाद ही कर देना चाहिए था। फिफ्थ मई के बाद जो है, फिफ्थ मई से फोर्थ जून तक तुम्हारे पास जो है टाइम था बेटा, ट्वेंटी नाइन से थर्टी डेज़ का तुम्हारे पास टाइम था। तुमको इस, अगर तुम्हारे साथ कोई गड़बड़ी हुई थी तो तुम्हें ज़रूर आवाज़ उठानी चाहिए थी। खैर कोई बात नहीं, मानती हूँ कि आप बच्चे जो है लैक, आपको उतनी ज़्यादा नॉलेज नहीं होती कि क्या कुछ करना है, कई बच्चे डर जाते हैं या फिर जो भी, लेकिन अब तो भाई जागो, अब तो जगह जगह तुम्हारे लिए जो है ये चीज़ बात उठ रही है, तो फिर क्यों नहीं, क्यों शांत बैठे हो? उठो और इस चीज़ को जो है जा करके आप इनसे सवाल पूछो। और हाँ, जो बच्चे, ध्यान दीजिएगा, एनटीए का एक और मामला सामने आया है जहाँ पे बच्ची जो है वह ट्वेल्थ में, ध्यान दीजिएगा, एक बच्ची है जिन उप्स, बच्ची हैं जिनका नाम पटेल अंजलि हिरजी भाई हैं, ठीक है। इनकी अगर मैं बात करूं तो ध्यान दीजिएगा, ये इनका ट्वेल्थ, इस, इस बार के ट्वेल्थ का रिजल्ट है, ध्यान से देखिएगा बेटा। तो ये बच्ची इसी साल 2024 में ही, 2024 में ही इसी साल इस बच्ची ने एग्ज़ाम दिए, ठीक है। और इनके जो रिजल्ट होते हैं, ध्यान दीजिएगा, केमिस्ट्री में 31 आउट ऑफ 100, हाँ, फिजिक्स 21 आउट ऑफ 100, हाँ, बायोलॉजी 39 आउट ऑफ 100। ध्यान से देखिए, ये मार्क्स को ध्यान से देखिए, ये मार्क्स लाने के बाद भी इस बच्ची के आप neet का इनका रिजल्ट देखिए, that is the 705 marks out of 720। How is it possible भाई? आपके ट्वेल्थ के एग्ज़ाम में और आपके neet के एग्ज़ाम में मुश्किल से आपको डेढ़ से दो महीने का टाइम मिलता है, तो ये डेढ़ से दो महीने में ऐसी कौन सी घुट्टी पी ली भाई, ऐसा कौन सा ये संजीवनी बूटी आपने पी ली, या यूँ कहो दिमाग में पावर बढ़ाने वाला जो आपके अंदर कीड़ा डेवलप हो गया, जो इतना भाई मैं क्या कहूँ। तो यहाँ पे क्या कुछ झोल झपाड़ा है आप खुद समझ सकते हो। इसके अलावा और भी कई सारी न्यूज़ आ रही हैं, तो मैं यही कहूँगी आप बच्चों से ध्यान दीजिए कि वैसे बच्चे जो इस स्कैम के विक्टिम माने जा रहे हैं, या यूँ कहो कि एग्जामिनेशन डे, जिस दिन आपका फिफ्थ मई जो था एग्जामिनेशन डे को, उस दिन जो भी आपके साथ घटना घटी, जैसे मान लीजिए कुछ बच्चों को पेपर लेट से मिले, कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जिनको जो है बोल सकते हैं, कई बच्चों का ये भी आया था कि मेरी ओ एम आर शीट अलग थी, क्वेश्चन पेपर अलग था, वगैरह वगैरह। इस तरह की जो भी बातें हैं बेटा, आपको जो है आपको क्या करना चाहिए, इसके अगेंस्ट जो है वो एफ फाइलिंग करनी चाहिए, ना कि आपको जो है इन्फ्लुएंस होना चाहिए। हम लोगों ने भी बेटा देखो, हमारे भी स्टूडेंट हैं, हम लोगों ने भी देखो, टीचर जो है ना वह कभी भी इस चीज़ को अपने बिहाफ में पिटीशन फाइल नहीं कर सकता। बात समझिए, जिसके साथ गलत होता है ना उसे ही सामने आना पड़ता है। आप इस चीज़ को समझिए। अगर हम मैं बात करूं, याद करो महाभारत की बात कि अर्जुन को लड़ाई लड़नी थी, अर्जुन के हक की लड़ाई थी तो लड़ाई करनी थी ना, अर्जुन के हक की लड़ाई थी तो अर्जुन को ही बाण चलाना था, श्री कृष्ण बस डायरेक्ट करने वाले थे। तो वही काम हमारे टीचर और अब सो कॉल्ड जो इन्फ्लुएंसर हैं उनका होना चाहिए, ना कि खुद अर्जुन बन जाएं, ठीक है ना। हमारे जो देखो, जो भी ऐसे लोग ये चीज़ कर रहे हैं, मैं साफ साफ बोल रही हूँ बेटा, ये बहुत गलत है, ये आपके लिए, ये आपके लिए गलत होने वाला है। क्योंकि आप जो बच्चे जब एनटीए को आप जब सफाई मांगोगे तो एनटीए क्या बेवकूफ़ नहीं है ना, इतनी बड़ी इतनी बड़ी एजेंसी है भाई साहब, वहाँ पे भी जब लोग सोशल, वो लोग भी सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, हाँ, वो लोग भी ना हर तरह के Instagram, यूट्यूब्स वगैरह वगैरह हर जगह पे वो लोग भी देख रहे हैं कि क्या कुछ हो रहा है, ठीक है। तो वो ये कह सकते हैं कि भाई इसमें थर्ड पार्टी, थर्ड पार्टी कौन है, ध्यान दीजिएगा। फर्स्ट पार्टी जो आप बोल सकते हो, जो अफेक्टेड पार्टी है, वो आप स्टूडेंट हो, आप स्टूडेंट जो उस दिन फिफ्थ मई को एग्जामिनेशन में जो शामिल हुए थे वह, और यहाँ पे जिसके खिलाफ आपको कंप्लेन करनी है that is the second party, वो कौन है, एनटीए है। ध्यान दीजिए, तो ये मामला आपके और एनटीए के बीच का है, और हम या कोई भी इन्फ्लुएंसर या वो कोई बंदा जो आपको चिल्ला चिल्ला के कह रहा है बेटा जी ये कर दो, बेटा जी वो कर दो, देखो हम तुम्हारे लिए खड़े हैं, ये हैं वो हैं, बेटा जी साफ साफ बोल रही हूँ, हम लोग भी जो है ना, हम लोग भी अपने वकील से शुरू दिन से हम लोग बात करते आ रहे हैं। उसी दिन हमारे वकील साहब ने जो है हमें ये कहा कि आप ना थर्ड पार्टी हैं, ठीक है ना, तो थर्ड पार्टी को ना कायदे में रखना रहना होता है, ठीक है, पॉपकॉर्न की तरह उछलने से कुछ नहीं होता है, ठीक है। पहली बात तो ये कि जो बच्चे हैं, जो अफेक्टेड बच्चे हैं, इनको पहला काम चाहिए कि इनको जो आपत्ति हुई है, इनको जो प्रॉब्लम हुई है, उसके रिगार्डिंग ये एफआईआर दर्ज करवाएं। और ये एफआईआर की कॉपी जो है वह थाना जो है, यानी कि जो आपकी पुलिस स्टेशन है, वह एनटीए को रिगार्डिंग क्या करेगी, वो वहाँ पे भेजेगी, ठीक है। तो ये कुछ देखो, कुछ कानूनी कायदे होते हैं। हम लोग लाख चिल्ला ले, सोशल मीडिया पे लाख चिल्ला ले, इससे सिर्फ और सिर्फ ना बस क्या होंगे, तो बस मामला जो है वो तेज़ रहेगा, इससे आपको जस्टिस मिल जाएगा इस बात की कोई गारंटी नहीं है। तो बार बार बोल रही हूँ कि बजाय किसी टीचर के पास या इन्फ्लुएंसर के पास जाने के ना, आप अपने थोड़े से दिमाग के घोड़े दौड़ाइए और इसको जो है, जो आपका कंसर्न है उसको सबसे पहले जो नियरेस्ट जो आपकी पुलिस स्टेशन है, जो नियरेस्ट पुलिस स्टेशन है उस वहाँ पे जाइए और जा करके उसके रिगार्डिंग जो है वह कंप्लेन कीजिए। आपके पास जो भी सबूत है, जो भी कुछ एविडेंस है, उन सब के बिहाफ में आप क्या कीजिए, एफआईआर कीजिए। और फिर इस एफआईआर के बिहाफ पे आप क्या कीजिए, तब जाके रीट पिटीशन फाइल कीजिए। ठीक है, ध्यान से समझिए, पहले क्या कहा, पहले एफआईआर करवाइए, देन आफ्टर इस एफआईआर के बेसिस पे रीट पिटीशन फाइल करवाइए। बट देखिए, आप में से कई बच्चे, देखिए हम लोगों ने इतने सारे, हमने जो भी वीडियो वगैरह जो बच्चे ये चीज़ हम लोग को बता रहे हैं, ये चीज़ कर रहे हैं, हम लोग बस उसको शेयर कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ वीडियो शेयर करने से या बोलते हैं ना कि मीडिया के सामने आ करके यूँ चिल्लाने से हम ये कर देंगे, हम तुम्हारे लिए खड़े हैं, ये हैं वो हैं, कुछ नहीं होगा बेटा, कुछ नहीं होगा। इससे सिर्फ और सिर्फ मैं आपको बता दूं, ध्यान दीजिए कि थर्ड पार्टी एनटीए जो है ये कह सकती है कि थर्ड पार्टी जो है ना वो अपनी पॉपुलैरिटी के चक्कर में, पॉपुलैरिटी के लिए इस मामले को बढ़ावा दे रही है, मतलब बच्चों को बरगला रही है। तो इस बात पे जो आपकी और हमारी जो ऑनेबल सुप्रीम कोर्ट है ना, अगर मामला अगर उन तक अगर पहुँचता है तो ये सुप्रीम कोर्ट यही कहेंगी, भैया निकल लो यहाँ से, जल्दी से निकलो। क्यों? क्योंकि पॉपुलैरिटी पाने के लिए जो है आप इस तरह का काम नहीं कर सकते। क्योंकि हमारे ना पास्ट में भी ऐसा कुछ हो चुका है कि हमारे सो कॉल्ड कुछ बोलते हैं ना सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर जो थे, उन्होंने हमारी भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर के जो है सवाल उठाए थे कि भैया भारत में ना इंफ्रास्ट्रक्चर जो जिस तरह से हो रहे हैं, हमारे क्लाइमेट को ये हो रहा है, वो हो रहा है, वो हो रहा है, और वो खुद कहाँ है, वो खुद विदेश में बैठे हुए हैं। ठीक है, तो इस पे हमारी सुप्रीम कोर्ट ना उनको फ़ाइन भी लगाई थी। तो याद रखिएगा बेटा जी कि यहाँ पे अगर एक पल को फ़ाइन भी आपके ऊपर एनसी, ये आपकी सुप्रीम कोर्ट जो है वह लगा सकती है, फ़ाइन लगती है वो अलग बात है, लेकिन आपका मामला जो है ना बेटा उसको ज-, उसमें आपको जस्टिस नहीं मिलने वाली है। तो अभी भी जो है वो थोड़ा होश में आइए और बजाय इधर उधर, और मैं तो कहूँगी, मैं तो ये कहूँगी कि पहले, पहले आप जो है एफआईआर कीजिए। अगर आप, अगर आप सच में आप विक्टिम है तो, ऐसे ही नहीं, ऐसे चिल्लाने से नहीं होता है। एफ, अगर आप सच में विक्टिम है एफआईआर कीजिए, रिट पिटिशन फाइल कीजिए, तब जाके जो है थोड़ी बहुत अगर मान लीजिए आपको ऐसा लगता है कि हाँ मुझे जो है वीडियो जो है क्रिएट करनी चाहिए, तब बनाइए, नहीं तो फालतू में इधर उधर जो है न्यूज़ वाले, मीडिया वाले, ये वाले वो वाले जो हैं इनके तरफ मत जाइए। बार बार कह रही हूँ, जितनी ज़्यादा इन सब में उलझोगे तुम्हारे मामले को उतना जो है एनटीए को क्या करने का मौका मिल जाएगा, बाईपास करने का मौका मिल जाएगा। तो बस यही रिक्वेस्ट है और यही चीज़ मैं कहना चाहती हूँ कि टी-, कोई भी, और साथ में ये कहूँगी कि जितने भी हमारे इन्फ्लुएंसर हैं, टीचर हैं, बस मैं यही कहूँगी कि प्लीज़ बस आप एक गाइड के तौर पे आप काम कीजिए। बस आप इतना बताइए कि बच्चों को कि क्या करना है क्या नहीं करना है। यूँ ये कह के कि हम बच्चे तुम्हारे बिहाफ में ये कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं, इससे कुछ नहीं होता।
कभी भी जो विक्टिम पार्टी है, जिनको इस चीज़, जो पीड़ित है, बेसिकली जो इस चीज़ के पीड़ित हैं, उनको ये चीज़ करना चाहिए, उनको सामने से आके आवाज़ उठानी चाहिए, ठीक है ना। तो बस यही रिक्वेस्ट करूंगी बच्चा, और इसके साथ मैं यही कहूंगी कि वीडियो को जितना हो सके इसको शेयर कर देना ताकि अवेयरनेस बढ़े और आप लोग भी जो है ये गलती करने से बचो, नहीं तो फिर वही होगा जो फिर बोलते हैं ना, गलती छुपाने वाले जो चाहते हैं वो काम तुम खुद उनके लिए कर दे रहे हो, अनजाने में ही सही लेकिन कर दे रहे हो, तो इस काम को करने से बचो। और खैर अपने हमारे देश की जो है जस्टिस पे, जस्टिस सिस्टम पे भरोसा रखो, बिल्कुल तुम्हें चीज़ मिलेगा। लेकिन वही कहूँगी कि अगर सच में अगर विक्टिम हो तो जा करके सबसे पहले एफआईआर करो और रिट पिटीशन फाइल करो। ओके, then मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।